Hello Dosto, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम लोग EXIT INTERVIEW के बारे में दोबारा से बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि EXIT INTERVIEW क्या होता है। उसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो उसको जाके देख लीजिएगा। और तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप अपने आप को EXIT INTERVIEW के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। देखिए क्या रहता है ना दोस्तों, जब आप किसी company को छोड़ते हैं तो उस company में EXIT INTERVIEW होना स्वाभाविक रहता है। जो अच्छी कंपनियां होती हैं, जो मिड लेवल की होती हैं, जो बड़ी कंपनियां होती हैं, वहाँ EXIT INTERVIEW होने स्वाभाविक रहते हैं। कई लोग जो है EXIT INTERVIEW को नॉर्मली फेस कर लेते हैं, उनके लिए कोई परेशानी नहीं होती है। लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं जो EXIT INTERVIEW को नॉर्मली फेस नहीं कर पाते हैं। उनके अंदर एंग्जाइटी आ जाती है, उनको लगता है कि अरे मेरे से क्या पूछ दिया जाएगा, क्या नहीं पूछा जाएगा, मुझे कैसे जवाब देना है, तो वो लोग बड़े परेशान टाइप के रहते हैं। तो उनके लिए ये वीडियो है, ठीक है, बाकायदा देखें। मैं बताऊंगा एक एक चीज़ की किस प्रकार से जो है आप लोगों को प्रिपेयर करना है। तो बने रहिएगा दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ कुछ चीज़ें बताई हैं, यहाँ पे पांच चीज़ें हैं जो आपको कंसिडर करनी है। अगर ये पांच चीज़ें आप अच्छे से कर लेते हैं तो आप लोग आराम से INTERVIEW दे पाएंगे, जो EXIT INTERVIEW होता है उसको आराम से दे पाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो होती है, अगर आप जब INTERVIEW देने जा रहे हैं, सबसे पहले समझ लीजिए कि आपका EXIT INTERVIEW कौन लेगा। अगर आपकी company छोटी है तो उस छोटी company में जो डायरेक्टर है वही आपका EXIT INTERVIEW लेगा। अगर आपकी company छोटी नहीं है, मिड लेवल की है या उससे बड़ी company है, तो that means कि वहां पे जो एचआर है वो आपका EXIT INTERVIEW लेगा। तो ये आपको सबसे पहले समझना बहुत जरूरी है कि कौन आपका EXIT INTERVIEW लेने वाला है। तो उसके बेसिस पे आप माइंडसेट बनाइए और उसके बेसिस पे आप तैयार कर सकते हैं कि आपको वहां क्या बोलना है। ये सबसे पहली चीज है। दूसरा है प्रिपेयर वेल। अब यहाँ प्रिपेयर वेल से मेरा क्या तात्पर्य है? प्रिपेयर वेल से मेरा तात्पर्य है क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि कौन आपका INTERVIEW लेने वाला है, चाहे वो एचआर मैनेजर है, चाहे वो डायरेक्टर है। उसके बेसिस पे आप अपने जो भी आंसर्स हैं, आपको पता होगा कि आपने company में क्या काम किया, कैसे काम किया, क्या-क्या गोल्स आपने अचीव किए company में रह के, company के लिए आपने क्या-क्या किया। तो वो सारी चीज़ें जो है ना आप वेल डॉक्यूमेंट करके रखें अपने पास, ताकि आपका प्रिपरेशन अच्छा हो। जब भी आप EXIT INTERVIEW के लिए जा रहे हैं, वहां पे अगर ऐसा कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है जिसके पास आप, जिसका जवाब आपके पास नहीं है, तो आप अगर आप वेल डॉक्यूमेंटेड होंगे, वेल प्रिपेयर होंगे, तो आपको परेशानी नहीं आएगी। तो प्रिपेयर अच्छे से करके जाए। देन तीसरा है, देखिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि जब भी EXIT INTERVIEW होता है, क्योंकि वो ऑलरेडी अपना पेपर पुट डाउन कर चुके हैं, उनको दूसरी जगह JOB मिल चुकी है, they are full of enthusiasm और जो है दूसरी company को ज्वाइन करने के लिए रेडी हैं। तो जो करंट company है उसके रिगार्डिंग उनके दिमाग में बहुत सारे नेगेटिव बातें आ जाती हैं या नेगेटिविटी के कारण ही बहुत सारे लोग company छोड़ते हैं। तो मैं यहाँ आपको एक ही चीज़ बताऊंगा, वो है कि अपने अंदर से नेगेटिविटी को बाहर फेंक दीजिएगा। जब भी आप EXIT INTERVIEW के लिए जाते हैं तो मेक श्योर कि आपके अंदर नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए, पॉजिटिविटी रखें। ठीक है, company में जो भी आपके साथ नेगेटिव एक्टिविटीज हुई हैं उसको हम लोग साइड में रखते हैं। पॉजिटिव एक्टिविटी आप अपने अंदर लेके रखें, पॉजिटिव एटीट्यूड रखें और पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आप EXIT INTERVIEW में जाएँ, वो आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा। क्योंकि जब भी वहाँ पे क्वेश्चन निकल के आता है, वहाँ पे आपको हँसते हुए पोलाइट वे में और पॉजिटिव एस्पेक्ट में आपको जवाब देने होंगे। ठीक है? देन नेक्स्ट आता है प्रिपेयर योर रिस्पॉन्स. आपको जैसे ही जो जो मैंने ऊपर चीज़ें बताई उसके बेसिस पे आपको अपने आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, अपने सारे क्वेश्चन अच्छे से वेल डॉक्यूमेंट कर लीजिए कि क्या-क्या पूछा जा सकता है, क्या-क्या आप जवाब दे सकते हैं और उसके बेसिस पे ही ना सारे के सारे रिस्पॉन्सेस प्रिपेयर कर लें। फॉर एग्जांपल, अगर आपको लगता है कि आपसे ये पूछा जाएगा कि भाई आप क्यों company छोड़ रहे हैं, तो उसका एक वेल डॉक्यूमेंटेड आंसर रखिए विद अ पॉजिटिव रिस्पॉन्स, ना कि नेगेटिव रिस्पॉन्स। ठीक है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स के साथ एक अच्छा सा जवाब तैयार रखिए और उसी को आप वेल रिहर्स कीजिए अच्छे से। ठीक है, तो ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन अपने हिसाब से आप बना सकते हैं कि ये ये क्वेश्चंस हैं और उसके जवाब जो हैं बाकायदा आप लोग नोट डाउन करके रखें और उसको जो है अच्छे से तैयार कर लें। अब लास्ट आता है यही जो आपने INTERVIEW की तैयारी की है, जो EXIT INTERVIEW की जो छोटी सी तैयारी है वो आपने की है और उसको अगर आप अभी भी आपको लग रहा है आप फंबल कर रहे हैं, आप अच्छे से जवाब नहीं दे पा रहे हैं, आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, तो मेक श्योर आपका जो दोस्त है, जो आपका कोवर्क है, जो आपके साथ काम कर रहा है company में, उसके साथ जाके प्रैक्टिस करें, उसको आप अपना जो भी रिस्पॉन्स है वो बताएँ और कोशिश करें तब तक प्रैक्टिस करें जब तक आप परफेक्ट नहीं हो जाते हैं। जब आप ये कर लेंगे, ये पाँचों चीज जब आप अच्छे से कर लेंगे, तब आप बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस फील करेंगे, आपको अच्छा लगेगा कि आप जो है EXIT INTERVIEW आप अच्छे से दे पाएँगे। तो मैं आपको यही सजेशन दूँगा कि EXIT INTERVIEW के लिए जब आपको कॉल आता है, जब आपको एचआर बुलाता है या डायरेक्टर बुलाता है, तो प्लीज़ डरने की ज़रूरत नहीं है, एंग्जाइटी में जाने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप को वेल प्रिपेयर करें। जो मैंने ये पाँच स्टेप्स दिए हैं, इन पाँच स्टेप्स को फॉलो करके अपने आप को अच्छे से प्रिपेयर करें, अच्छे से तैयार करें और अच्छे से तैयार होने के बाद ही आप लोग जो है EXIT INTERVIEW में जाएँ। और जब EXIT INTERVIEW में जाएँ, मैं एक चीज़ और बोलूँगा कि अच्छे से तैयार होके जाएँ। जब आप अच्छे से तैयार होके जाते हैं ना, अच्छे से वेल ड्रेस्ड होके जाते हैं, तो वो आपको एक अलग ही कॉन्फिडेंस देता है और जब भी क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन आपके सामने आते हैं, उस क्वेश्चन को आप अच्छे से जवाब दे पाएँगे। तो होप आप लोगों को समझ में आया होगा दोस्तों। ये पाँच जो एस्पेक्ट हैं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है EXIT INTERVIEW को लेके। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, मैं जो अगला वीडियो बनाऊंगा उस पर मैं बता दूंगा कि कौन-कौन से सवाल जो है आपसे पूछे जा सकते हैं। मैं उसके जवाब भी आप लोगों को उसी में मेंशन करके दूंगा, तो वहां से भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी कि ये ये क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा जो है सात से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं उन्हीं क्वेश्चंस को जो है डाल के आप लोगों को बता दूंगा ताकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा आसानी हो जाए EXIT INTERVIEW देने में।
आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा दोस्तों। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैंने अपना यूट्यूब चैनल भी लॉन्च किया है Apka HR consultant dot com से न, के नाम से, उसको भी जाके जरूर चेक करें। वहाँ भी मैंने हिंदी में ब्लॉग्स डाले हैं, वहाँ भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।